गौतम बुद्धा नगर की जेवर सीट पे से धीरेन्द्र सिंह बीजेपी की ओर से लड़ रहे हैं। वो मौजूदा विधायक भी हैं और बीजेपी के प्रत्याशी भी हैं। इस समय मैं जेवर में मौजूद हूं और हमारे साथ विधायक जी और प्रत्याशी जो बीजेपी के हैं धीरेन्द्र जी मौजूद हैं। सर, ये बताइए कि इस बार भी क्या लगता है कि पिछली बार की तरह दोहराएंगे?
इस बार तो प्रचंड बहुमत भारतीय जनता पार्टी को मिलने जा रहा है, क्योंकि पिछले पाँच साल में इस विधानसभा में इतना अभूतपूर्व विकास हुआ है जितना आज़ादी के बाद से कभी नहीं हुआ। जेवर विधानसभा ने पहली बार ये महसूस किया है कि विकास क्या होता है। एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट इसी विधानसभा में बनने जा रहा है। दस हज़ार करोड़ की लागत से फिल्म सिटी भी यहीं बनने जा रही है। मेडिकल डिवाइस पार्क पूरे देश के लिए चार मन, पाँच मंजूर हुए थे, एक उत्तर प्रदेश को मिला और उत्तर प्रदेश में भी वो भी जेवर विधानसभा में बनने जा रहा है। यहाँ एजुकेशन के लिहाज से उच्च शिक्षा के लिए कोई कन्या डिग्री कॉलेज नहीं था राजकीय। बारहवीं के बाद लड़कियाँ शिक्षा नहीं ले पाती थी। तीन तीन डिग्री कॉलेज यहाँ बनने जा रहे हैं, जिसमें दो कन्याओं के लिए हैं। एक बहुत बड़ा अस्पताल यहाँ बनने जा रहा है एम्स की तर्ज पर। तो अनेकों ऐसी योजनाएं आई हैं ग्रामीण क्षेत्र से लेकर और शहरी क्षेत्र में विकास की जो बयार बही है, निश्चित तौर से लोग उस विकास की खातिर उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी को दोबारा मुख्यमंत्री के तौर पर देखना चाहते हैं। और जो वोटिंग रुझान अब तक हमें प्राप्त हो रहे हैं, ऐसा लग रहा है जैसे सत्तर फीसदी पड़े हुए वोट भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में और तीस परसेंट में सभी दल सिमट कर रह जाएंगे।
सर, अगर आप कह रहे हैं तीस परसेंट में दल सिमट के रह जाएंगे, आरएलडी से भी यहाँ पे कोई खड़ा है, सपा से भी बहुत ख, कोई खड़ा है, तो ये बताइए कि आरएलडी से जहाँ पे खड़े हैं, वहीं कांग्रेस से भी खड़े हैं, तो ये बताइए कि मतलब क्या कोई टक्कर है ग्राउंड पर? देखें क्या कोई टक्कर है, आपको लग रहा है कि हाँ उनका भी बोलबाला हो सकता
नहीं नहीं, आप मतदाताओं से पूछ लें, इस बार जेवर क्षेत्र का मतदाता विकास के लिए वोट दे रहा है। उन्होंने जो हमारी प्रदेश की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इस क्षेत्र में काम कराए, तो प्रत्येक व्यक्ति उस एहसान को वोट के रूप में उतारना चाहता और हर व्यक्ति की इच्छा है कि योगी जी ने इसे एक ड्रीम डेस्टिनेशन चुना है, इस जेवर विधानसभा को, जहां दुनिया के बड़े-बड़े प्रोजेक्ट दिए हैं। तो जेवर की जनता चाहती है कि एक संदेश इस जेवर विधानसभा से पूरे प्रदेश और देश में जाए कि यहाँ विकास के लिए वोट दिया गया है और इसलिए दिया गया कि यहाँ आज़ादी के बाद से किसी सरकार ने यहाँ के लोगों का ध्यान किया।
है? 2017 में जैसा नतीजा था वैसे ही आप अभी सोच रहे हैं।
2017 में मुझे एक लाख तीन हज़ार वोट मिला था और मैं तकरीबन तेईस हज़ार वोटों से जीता था। इस बार मुझे उम्मीद है कि पचास से साठ हज़ार वोटों की जीत होगी और मैंने आपको बता ही दिया पड़े हुए वोट का क्या परसेंटेज होगा। कुल मिलाकर यह जेवर विधानसभा जो उत्तर प्रदेश की आर्थिक राजधानी बनने जा रही है, यहाँ के लोग उसे बनते हुए देखना चाहते हैं। महिलाओं को जो सुरक्षा और सम्मान इस सरकार ने दिया है, कानून व्यवस्था में जो आमूलचूल परिवर्तन हुए हैं, यह ऐसे बिंदु हैं जिनकी वजह से इस क्षेत्र का हर व्यक्ति भारतीय जनता पार्टी को चुनने जा रहा है।
मौजूदा विधायक और बीजेपी के प्रत्याशी धीरेन्द्र जी का एक साफ कहना है कि जेवर में एयरपोर्ट बना, मेडिकल कॉलेज बना और इसी तरह से कई तरह के विकास कार्य किए गए हैं और उनको पूरी तरह से उम्मीद है कि 2017 की तरह इस बार भी वो जनता का दिल जीत पाएंगे और चुन करके वापस से सरकार बना पाएंगे। कैमरा पर्सन रबीश पांडे के साथ इलाका आजमी, ABP न्यूज़, जेवर।